Hello guys, welcome to Royal Study. दोस्तों UP POLICE CONSTABLE 2024 के स्पेशल एग्जाम जैसा कि आप सभी को पता ही है 18 फरवरी 2024 को होनी है। उसके लिए हम उत्तर प्रदेश स्पेशल कला एवं संस्कृति वाला टॉपिक आज कवर करने वाले हैं। इससे आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं इस टॉपिक से। तो आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा कला एवं संस्कृति रहेगा। आपकी जो परीक्षा तिथि है ये घोषित कर दी गई है, 18 फरवरी 2024 के दिन आपकी एग्जाम होगी। टोटल जो पेपर रहेगा ये 300 नंबर का रहेगा आपका। तो आप सभी अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सोल्व करिएगा ताकि आपको एग्जाम में हेल्प मिल पाए। आपके लिए सभी के लिए कुछ जरूरी दिशा निर्देश है। ये क्या है, सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़े एवं हल करें। पेपर को हल करने के बाद में अपना स्कोर आप हमें कमेंट में जरूर से बताइएगा। क्लियर है? तो ये आपका टॉपिक है उत्तर प्रदेश की कला, संस्कृति, धार्मिक एवं ऐतिहासिक पर्यटन स्थल। UP POLICE CONSTABLE के सिलेबस में ये सिलेबस आपका दिया गया है और इससे आपके सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो आइए हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं हम। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, पूरा लास्ट तक देखें, क्योंकि टॉप हंड्रेड क्वेश्चन से अधिक आपके लिए हम लेकर इस वीडियो में आए हैं। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, उत्तर प्रदेश के किस स्थान से गोसीतारम नामक बौद्ध विहार का पता लगा था? तो आपका जो करेक्ट आंसर यहां से हो जाएगा ये कौशाम्बी रहेगा, यानी कि option number C correct answer है। उत्तर प्रदेश का जो कौशाम्बी है यहां से घोषितारम नामक बौद्ध विहार का पता लगा था। तो सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर रहेगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश का सबसे प्राचीन संग्रहालय कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। लखनऊ आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उत्तर प्रदेश का सबसे जो प्राचीन संग्रहालय है ये लखनऊ में स्थित है। देखिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस किस नगर में दो पुरातत्व संग्रहालय स्थित है? यानी कि आपका यहां से जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये Varanasi रहेगा। यानी कि आपका Varanasi किस किस नगर में दो पुरातत्व संग्रहालय उत्तर प्रदेश के, तो ये Varanasi में है। आपका सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर चला जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कुषाणकालीन कला का सर्वश्रेष्ठ संग्रह किस नगर के संग्रहालय में सुरक्षित रखा गया है? तो ये जो सुरक्षित रखा गया है करेक्ट आंसर Varanasi आपका रहेगा। यहीं पर दो संग्रहालय हैं, आपको पता होना चाहिए। कुषाणकालीन कला का सर्वश्रेष्ठ संग्रह जो रखा गया है ये Varanasi संग्रहालय में सुरक्षित रखा गया है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गोरखपुर में स्थित राहुल संस्कृत्यायन संस्थान में किन दुर्लभ वस्तुओं का संग्रह देखने को मिलता है? तो इस संग्रहालय में जो देखने को मिलता है यहाँ पर मुहरे, मृदा पात्र और सिक्के, इनका संग्रह यहाँ पर देखने को मिलता है। तो याद रखिएगा राहुल सांकृत्यायन संस्थान इसका नाम है और यहाँ पर मुहरे, मृदा पात्र और सिक्के इनका संग्रह देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन हमारा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहां पर स्थित है? जल्दी से क्लिक करिएगा आप सभी लोग, आपकी भी प्रैक्टिस जरूरी है इसलिए आप भी क्लिक साथ साथ करते चलिएगा। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय जो स्थित है ये स्थित है लखनऊ में। लखनऊ आपका फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा।
चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में राजकीय संग्रहालय लखनऊ की स्थापना कब हुई थी? तो उत्तर प्रदेश में राजकीय संग्रहालय लखनऊ की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी 1963 में, उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में राजकीय संग्रहालय मथुरा की स्थापना कब हुई थी? तो उत्तर प्रदेश में राजकीय संग्रहालय लखनऊ की हमने देखा है अभी 1963 में। अब आपसे पूछा है मथुरा जो राजकीय संग्रहालय है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो मथुरा में जो राजकीय संग्रहालय इसकी स्थापना हुई थी 1874 में, 1874। आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्म चक्र प्रवर्तन की मुद्रा में बैठे हुए भगवान बुद्ध की प्रतिमा उत्तर प्रदेश के किस संग्रहालय में सुरक्षित रखी हुई है? तो ये जो रखी हुई है ये संग्रहालय है आपका पुरातत्व संग्रहालय सारनाथ। सारनाथ में ये सुरक्षित रखी हुई है भगवान बुद्ध की प्रतिमा, जहां पर वो धर्म चक्र प्रवर्तन की मुद्रा में बैठे हुए हैं। तो आपका C option Sarnath correct answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में राम कथा संग्रहालय किस स्थान पर स्थित है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब आप सभी को I think पता होगा, अयोध्या आपका करेक्ट आंसर यहां से हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में राम कथा संग्रहालय जो स्थित है ये अयोध्या में स्थित है। Ayodhya option number D correct आपका रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन का राइट आंसर आप जल्दी से बताइएगा, बौद्ध संग्रहालय कहां पर स्थित है? बौद्ध संग्रहालय जो देखने को मिलता है ये कुशीनगर में देखने को मिलता है, कुशीनगर और पडरौना, यानी कि कुशीनगर पडरौना आपका यहां से फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, रजा लाइब्रेरी कहां पर स्थित है? उत्तर प्रदेश की यहां पर बात की जा रही है तो रामपुर में स्थित है। रजा जो लाइब्रेरी है ये उत्तर प्रदेश के रामपुर में है। बी ऑप्शन रामपुर आपका करेक्ट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, भारत कला भवन कहां पर स्थित है? तो भारत जो कला भवन है ये Varanasi UP में स्थित है, Varanasi उत्तर प्रदेश में। Option number B Varanasi correct answer आपका हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, रजा लाइब्रेरी जो है इसकी स्थापना किसने की थी? अब ये तो आपको पता चल चुका है कि रजा जो लाइब्रेरी है ये रामपुर में स्थित है। अब आपसे पूछा है कि इसकी स्थापना किसने की थी, तो इसकी स्थापना की थी नवाब फौजुल्लाह खान ने, यानी कि नवाब फौजुल्लाह खान के द्वारा रजा लाइब्रेरी की स्थापना की गई थी रामपुर में। आपका फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है हमारा, लोक कला संग्रहालय लखनऊ में कितनी कलाकृतियों का संग्रह किया गया है? तो करेक्ट आंसर यहां से 1600 रहेगा। 1600 कलाकृतियों का संग्रहालय जो संग्रहालय जो किया गया है या संग्रह किया गया है ये लोक कला संग्रहालय लखनऊ में किया गया है। आपका करेक्ट आंसर 1600 हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन वाला। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर सबसे अधिक मेले लगते हैं? तो उत्तर प्रदेश में सबसे जो अधिक मेले लगते हैं ये कहां पर लगते हैं? जल्दी से क्लिक करेगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 3 स्टार इसके सामने लगा लीजिएगा आप। आपका करेक्ट आंसर मथुरा हो जाएगा। मथुरा, मथुरा में सबसे अधिक मेले लगते हैं उत्तर प्रदेश में, तो आपका option number first correct answer रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में स्थित बरसाना यानी कि मथुरा का होली का उत्सव किस नाम से प्रसिद्ध है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित बरसाना जिसको मथुरा है ना, तो यहाँ का होली का उत्सव जो है ये किस नाम से जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ से हो जाएगा लट्टमार होली। आपका सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, लट्टमार होली इसको कहा जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत वारिस अली शाह की दरगाह किस स्थान पर स्थित है? तो ये जो दरगाह है संत वारिस अली शाह की, ये बाराबंकी में है, बाराबंकी उत्तर प्रदेश में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, कुंभ के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो पहले नंबर पर अगर आपसे पूछे जाए कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा है तो कुंभ मेला है। और कुंभ के बाद में दूसरे नंबर पर आपसे अगर पूछा जाए तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है नौचंदी मेला। नौचंदी जो मेला है ये कुंभ के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है दूसरे नंबर पर। तो आपका सी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से क्लिक करेगा। बसंत का नौचंदी मेला उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर लगता है? दूसरे नंबर पर यह तो पता चल ही चुका है और ये लगता है आपका मेरठ में, मेरठ उत्तर प्रदेश में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष लगभग कितने मेलों का आयोजन किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में हर साल जो मेले लगते हैं इनकी संख्या है बाईस सौ पचास, दो हज़ार दो सौ पचास मेले उत्तर प्रदेश में हर साल लगते हैं। यहां से हमारा सी ऑप्शन बाईस सौ पचास करेक्ट रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में यानी उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्वामी हरिदास जयंती का आयोजन किया जाता है? तो स्वामी हरिदास जयंती का जो आयोजन होता है यह मत वृंदावन में होता है। वृंदावन आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर आ चुका है, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव उत्तर प्रदेश में कहां पर मनाया जाता है? तो ये आप याद रखिएगा, इस तरह से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है कि हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक किस उत्सव को माना जाता है। तो हिंदू मुस्लिम एकता का जो प्रतीक है ये सुलह कुल उत्सव है और ये कहाँ पर मनाया जाता है उत्तर प्रदेश में, ये आपसे पूछा गया है। तो ये Agra में मनाया जाता है। Agra आपका यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर बिल्कुल रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, गढ़ का मेला कहाँ पर लगता है? गढ़ का जो मेला लगता है ये गढ़ मुक्तेश्वर में लगता है। गढ़ मुक्तेश्वर उत्तर प्रदेश में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कबीर मेले का आयोजन किस स्थान पर किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में कबीर जो मेला लगता है ये मगहर में लगता है, मगहर यूपी में। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा हमारा। प्रतिवर्ष शहीद मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो हर साल शहीद जो मेला लगता है यह हापुड़ में लगता है, हापुड़ उत्तर प्रदेश में। डी ऑप्शन यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नककटैया मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो नककटैया जो मेला है यह Varanasi में लगता है, Varanasi हमारा B option Varanasi correct answer हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में अर्ध कुंभ का आयोजन कितने वर्ष पश्चात किया जाता है? यहाँ पर बात की जा रही है अर्ध कुंभ की, ना कि कुंभ की। तो उत्तर प्रदेश में अर्ध कुंभ का आयोजन जो किया जाता है ये छह वर्ष के पश्चात किया जाता है, यानी छह वर्ष में या इसके पश्चात होता है। तो यहाँ से हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी आपका रहेगा। कुंभ मेले की अगर बात की जाती है तो वो उसका अलग ऑप्शन होता है और अर्ध कुंभ की यहाँ पर बात की जा रही है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ से हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, घाटों और मंदिरों की नगरी के नाम से कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो घाटों और नगरी मंदिरों की नगरी के नाम से Varanasi को जाना जाता है। Varanasi आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन वाला।
अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास मानस मंदिर कहाँ पर स्थित है? तुलसीदास जो मानस मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर Varanasi है आपका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ में करेक्ट आंसर हमारा चला जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि का आश्रम किस नगर में स्थित है? तो रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि जी का अगर बात करें वाल्मीकि जी की, तो इनका जो आश्रम है ये बिठूर में स्थित है और ये कहाँ पर आता है बिठूर? तो ये उत्तर प्रदेश में ही आता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब इसके साथ में चला जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ललितपुर में देवी सिंह बुंदेला ने कौन सा मंदिर बनवाया था? बिल्कुल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ललितपुर में बनवाया गया था ये मंदिर, देवी सिंह बुंदेला ने बनवाया था और इस मंदिर का नाम है नरसिंह मंदिर, यानी कि आपका सी ऑप्शन नरसिंह मंदिर जो है ये करेक्ट रहेगा। नरसिंह मंदिर ललितपुर में है और इसको बनवाया था देवी सिंह बुंदेला ने। तो ध्यान रखिएगा तीन चार क्वेश्चन इस एक ही क्वेश्चन से आपके कवर हो रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मुस्लिम शैली के मंदिर कहाँ पर स्थित है आपको ये बताना है। तो अयोध्या में, मथुरा में, गोरखपुर या ललितपुर? आपका करेक्ट आंसर मथुरा रहेगा, यानी कि मुस्लिम शैली के जो मंदिर है ये मथुरा में देखने को मिलते हैं। हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल यहां से करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, शाकंभरी या शाकंभरी देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो शाकंभरी देवी का जो मंदिर देखने को मिलता है ये सहारनपुर में देखने को मिलता है। सहारा सहरानपुर या सहारनपुर भी इसको बोला जाता है। तो आपका करेक्ट आंसर डी रहेगा, ऑप्शन नंबर ये उत्तर प्रदेश में आता है, यहीं पर आपका शाकंभरी देवी का मेला या मंदिर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिल्वेश्वरनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? बिल्वेश्वरनाथ मंदिर की यहाँ पर बात की जा रही है और ये आपको अयोध्या में देखने को मिलता है। अयोध्या, क्लियर है, आपका यहाँ से डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बाबा ओगड़नाथ जो मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है? आपको बताना है प्रसिद्ध बाबा ओगड़नाथ मंदिर कहाँ पर है। तो बाबा ओगड़नाथ जो मंदिर है ये आपको देखने को मिलता है मेरठ में, मेरठ उत्तर प्रदेश, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मनसा देवी का प्रसिद्ध मंदिर किस नगर में स्थित है? मनसा देवी का जो नगर मंदिर है ये आपका मेरठ में है। मेरठ आप सभी को याद रखना है। मनसा देवी या फिर मनसा देवी का प्रसिद्ध मंदिर आप इनको बोल सकते हैं, मेरठ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वारिकाधीश का प्रसिद्ध मंदिर किस नगर में स्थित है? द्वारिकाधीश का जो प्रसिद्ध मंदिर है यह मथुरा में है। मथुरा आपका ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जेके मंदिर किस नगर में स्थित है? जेके जो मंदिर है ये कानपुर में देखने को मिलता है, कानपुर उत्तर प्रदेश में। हमारा यहां से फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। गाइज अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है, राधा स्वामी मंदिर किस नगर में स्थित है? राधा स्वामी मंदिर जो देखने को मिलता है यह Agra में स्थित है। Agra आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलोपी देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ये आपका Prayagraj में है, Prayagraj जिले में स्थित है अलोपी देवी का मंदिर।
भारत माता का मंदिर आपसे पूछा गया है कि कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका Varanasi में है। Varanasi उत्तर प्रदेश में भारत माता का मंदिर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्पदेव नाग बसु का प्राचीन मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ये है आपका Prayagraj में। Prayagraj आपका यहाँ से डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारे स्क्रीन पर आ चुका है नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध चंद्रिका देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? चंद्रिका देवी का जो मंदिर है ये Lucknow में स्थित है। Lucknow आपका सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अवंतिका देवी मंदिर किस जिले में स्थित है? और ये जितने भी क्वेश्चंस आपको मंदिर वाले हम कवर करवा रहे हैं ये सारे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, लगातार आपके एग्जाम में रिपीट होते हैं, तो आप अच्छे से इनको याद रखिएगा। हो सकता है आपके एग्जाम में इन्हीं में से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। क्लियर है? इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान से इनको देखिएगा और याद भी आप रखिएगा। अवंती जो देवी है इनका मंदिर बुलंदशहर में है, बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में आता है और यहीं पर अवंतिका देवी का मंदिर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? क्लियर है? तो करेक्ट आंसर मेरठ आपका हो जाएगा। सरस्वती देवी का मंदिर मेरठ उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, लाडली मंदिर किस जिले में स्थित है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लाडली मंदिर आपसे पूछा है और I think आप सभी लोगों को पता ही है क्योंकि काफी फेमस मंदिर है उत्तर प्रदेश का। तो आपका करेक्ट आंसर मथुरा हो जाएगा। लाडली जो मंदिर है यह मथुरा में स्थित है। मथुरा आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, वेनी माधव मंदिर कहां पर स्थित है? वेनी जो माधव मंदिर है ये Prayagraj में स्थित है। Prayagraj उत्तर प्रदेश आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहां से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गोललेश्वर प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? गोललेश्वर जो प्रसिद्ध मंदिर है ये जालौन में स्थित है। ये भी आपका यूपी में ही आता है। यूपी के ही हम कवर करवा रहे हैं आपको उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए, तो आप ध्यान रखिएगा। आप सारे जो जितने भी है यूपी स्पेशल ही है, तो आप अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर आ चुका है, मोस्ट इंपोर्टेंट लेवल का क्वेश्चन, श्री राम मंदिर किस स्थान पर स्थित है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब आपका हो जाएगा अयोध्या में। श्री राम मंदिर जो है ये अयोध्या में स्थित है। आपका सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अभी आपको पता ही है यहाँ पर भव्य मंदिर का शुभारंभ होने वाला है बाईस जनवरी 2024 को। इसके अलावा 24 जनवरी 2024 से यहाँ पर जो है भक्तों के लिए इस मंदिर को पूरी तरह या पूर्ण रूप से खोल दिया जाएगा। तो ये ट्रेंडिंग टॉपिक रहेगा आपका और करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर से बनेंगे। तो इस टॉपिक पर अगर आप चाहते हैं तो हम एक डेडिकेटेड वीडियो आपको दे देंगे जिसमें ए टू जेड चीज़ें आपको कवर करवा देंगे कि किसने इस मंदिर को बनवाया है, मंदिर की ऊंचाई, लंबाई, चौड़ाई या फिर जितनी भी मूर्ति वगैरह, ये सारे जो वास्तुकार वगैरह हैं, किसने इसका डिज़ाइन तैयार किया है, ये सारे जितने भी ए टू जेड राम मंदिर से रिलेटेड क्वेश्चंस बनेंगे सारे उस वीडियो में हम आपको कवर करवा देंगे। क्लियर है? अगर आप चाहते हैं तो कमेंट में कमेंट करके बता दीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, उत्तर प्रदेश के किस नगर में मुगल शासक अकबर की राजपूत रानी मरियम की दरगाह स्थित है? तो मरियम जो है ये अकबर की रानी थी।
मुगल शासक अकबर की राजपूत रानी थी मरियम। इसकी जो दरगाह देखने को मिलती है ये कहाँ पर देखने को मिलती है, आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Agra आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Agra के किले में मुगल शासक शाहजहां द्वारा निर्मित मस्जिद किस नाम से जानी जाती है? तो ये जो मस्जिद है इसको मोती मस्जिद बोला जाता है, मोती मस्जिद इसको कहा जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो शेख सलीम चिश्ती की यहाँ पर बात की जा रही है और फतेहपुर सीकरी करेक्ट आंसर रहेगा, क्योंकि फतेहपुर जो सीकरी है यहीं पर स्थित है शेख सलीम चिश्ती की दरगाह। जौनपुर में स्थित झांझरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? झांझरी जो मस्जिद है ये जौनपुर में स्थित है, ये तो आपको पता चल ही चुका है, और इसका निर्माण करवाया था इब्राहिम हर सरकी ने। इब्राहिम सरकी आपका यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बाले मियाँ की दरगाह कहाँ पर स्थित है? बाले मियाँ की जो दरगाह है ये मेरठ में है, मेरठ उत्तर प्रदेश आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से चला जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूफी संत शाह अलाउद्दीन साबिर की दरगाह कहाँ पर स्थित है? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कलियर में, कलियर। सूफी संत शाह अलाउद्दीन साबिर की जो दरगाह है ये कलियर आपका बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, सूफी संत सैयद अब्दुल रज्जाक की दरगाह कहाँ पर स्थित है? जल्दी से बताइएगा आप सभी लोग कमेंट करके, आपका करेक्ट आंसर यहां से बाराबांकी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, संत हजरत सुल्तानुल आरफीन की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो इनकी जो दरगाह है ये आपका कहाँ पर है? तो बदायूं आपका यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फकीर सैयद सालार मसूद गाजी की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो आपका करेक्ट आंसर यहाँ से रहेगा बहराइच, बहराइच आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। संत सैयद महमूद शाह अशरफ जहांगीर की दरगाह कहाँ पर स्थित है? और ये दरगाह वाले भी क्वेश्चन आने स्टार्ट हो चुके हैं, तो इनको आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और विशेष करके आपको अच्छे से याद रख के आपको याद रखना पड़ेगा, क्योंकि एक जैसे नाम है आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो इससे बढ़िया ये रहेगा कि आप जो जो हम बता रहे हैं इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, उसके बाद में अगर आप याद होने का बनता है तो ठीक है, अदरवाइज आपको रटना ही पड़ेगा। लास्ट ऑप्शन यही आपके सामने बचता है, या फिर अदर ट्रिक से आप इनको याद रख सकते हैं तो ट्रिक का भी आप यूज कर सकते हैं, उसकी भी हेल्प आप ले सकते हैं। संत सैयद महमूद शाह अशरफ जहांगीर की जो दरगाह है ये देखने को मिलती है अंबेडकर नगर में, और अंबेडकर नगर आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बहराम खान द्वारा बनाई गई चुनार मस्जिद किस स्थान पर स्थित है? तो चुनार मस्जिद किसने बनवाई थी ये तो आपको पता चल ही चुका है, बहराम खान के द्वारा बनवाई गई थी और ये मिर्जापुर में स्थित है। मिर्जापुर आपका उत्तर प्रदेश में आता है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सरकी सुल्तानों द्वारा जौनपुर में निर्मित सर्वश्रेष्ठ मस्जिद कौन सी है? बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर यहां से हो जाएगा अटाला मस्जिद। अटाला मस्जिद के नाम से इसको जाना जाता है। सरकी सुल्तानों द्वारा जौनपुर में निर्मित सर्वश्रेष्ठ मस्जिदों में ये मानी जाती है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर आपका यहां से हो जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन है, हुमायूं मस्जिद का कारीगर कौन था? यानी कि हुमायूं को जो मस्जिद बनाई थी इसका कारीगर कौन था? सही जवाब रहेगा अल मसूद या अल सम अल समूद। आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध संगीतज्ञ स्वामी हरिदास किस मुगल शासक के समकालीन थे? करेक्ट आंसर आपका अकबर जाएगा, क्योंकि अकबर के समकालीन थे स्वामी हरिदास। आपका फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट आंसर चला जाएगा। अगला क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध संगीताचार्य तानसेन के गुरु कौन थे? तो संगीताचार्य थे तानसेन और इनके जो गुरु थे इनका नाम है स्वामी हरिदास। स्वामी हरिदास यानी कि आपका यहाँ से सी ऑप्शन भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा मोहम्मद जो गौस है ये भी इनके गुरु रहे हैं तानसेन के, और आप ध्यान रखिएगा इनकी जो मकबरा है या दर, ये मकबरा जो स्थित है ये ग्वालियर में स्थित है, तानसेन का भी ग्वालियर में है, तो आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा जो है आपकी स्क्रीन पर है, उत्तर प्रदेश में जौनपुर जिले की कहार जाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? अब नृत्य वाले जो क्वेश्चन है ये स्टार्ट हो चुके हैं, आप ध्यान रखिएगा नृत्य वाले जो क्वेश्चन है ये स्टार्ट हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश में जौनपुर जिले के कहार जनजाति या कहार जाति द्वारा किए जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो करेक्ट आंसर यहाँ से आपका हो जाएगा चौरसिया नृत्य, ये किया जाता है इन जनजातियों के द्वारा। मिर्जापुर जिले में आदिवासियों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? तो मिर्जापुर जिले में जो किया जाने वाला नृत्य है आदिवासियों के द्वारा, इसको कर्मा नृत्य जाना जाता है या कर्मा नृत्य के नाम से इसको बोला जाता है। आपका बी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। उत्तर प्रदेश में कौन सा लोक नृत्य गुजरात के डांडिया जैसा नृत्य है? इस क्वेश्चन को एक बार और हम आपको कवर करवा चुके हैं। आपका पाई डंडा जो नृत्य है ये करेक्ट आंसर यहां से हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। कौन सा नृत्य जिसमें नर्तक कुश्ती, कबड्डी और चिड़ियों जैसी चेष्टाएं करते हैं? तो इस नृत्य को किस नाम से जाना जाता है जिसमें नर्तक जो है ये कुश्ती, कबड्डी और चिड़ियों जैसी चेष्टाएं करते हैं? तो इसको नटवरी नृत्य कहा जाता है या नटवरी नाच या नृत्य इसको बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अवधी और भोजपुरी भाषा वाले क्षेत्रों में कौन सा लोकगीत गाया जाता है? तो यहाँ पर जो गाया जाता है ये बिरहा लोकगीत गाया जाता है। अवधी और भोजपुरी भाषा वाले क्षेत्रों में बिरहा फर्स्ट ऑप्शन ये लोकगीत गाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, छोलिया नृत्य गीत किस जाति में प्रचलित है? तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ से राजपूत हो जाएगा, यानी कि छोलिया नृत्य गीत जो है ये राजपूत जाति में प्रचलित माना जाता है। विरहा, आला, रसिया आदि लोकगीतों की परंपरा किस राज्य में पाई जाती है? तो ये जो परंपरा है उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। उत्तर प्रदेश आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ब्रज क्षेत्र का प्रसिद्ध लोकगीत कौन सा है? ब्रज क्षेत्र का जो प्रसिद्ध लोकगीत है इसका नाम रसिया है। रसिया ये ब्रज क्षेत्र का प्रसिद्ध लोकगीत है। आपका यहां से सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस जनजाति की उपजातियां कठरिया, डिगोरा और राणा है? तो ये जो जनजाति है इसका नाम आपको बताना है। ये जो जनजाति है इसका नाम है थारू जनजाति। थारू जो जनजाति है इसकी उपजातियां है कठरिया, डिगोरा और राणा। तो आपका यहाँ से option number D correct answer हो जाएगा।
किस जिले में थारू जनजाति के लोगों को शिक्षित करने हेतु महाविद्यालय स्थापित किया गया है? करेक्ट आंसर आपका जाएगा यहाँ से लखीमपुर। आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। लखीमपुर जो है यहाँ पर थारू जनजाति के लोगों को शिक्षित करने के लिए महाविद्यालय या स्थापित किया गया है या शुरू किया गया है। कौन सी जनजाति बिजनौर के ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है? तो बिजनौर के ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करने वाली जो जनजाति है इसका नाम बुक्सा जनजाति है या बुक्सा जनजाति। आपका करेक्ट आंसर यहां से हो जाएगा बुक्सा जनजाति। अगला ऑप्शन नेक्स्ट है हमारा, कौन सी जनजाति में ग्राम देवी की पूजा की जाती है? ग्राम देवी की जो पूजा की जाती है ये बुक्सा जनजाति में ही की जाती है। आपका यहाँ से बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। खरवार नामक जनजाति किस जिले में निवास करती है? तो ये जो जनजाति है मिर्जापुर जो जिला है यहाँ पर रहती है खरवार नामक जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी खरवार जनजाति की उपजाति नहीं है? सूरजवंशी, खेरी, पटबंदी और बरनावत। आपका यहाँ से करेक्ट आंसर बनरावत रहेगा। बनरावत जो है ये खरवार जनजाति की उपजाति नहीं है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। थारू जनजाति में कैसी परिवार प्रथा जो है प्रचलित है? इस तरह से क्वेश्चन आपका बना है। तो संयुक्त जो प्रथा है परिवार की ये यहाँ पर प्रचलित है थारू जनजाति में। आपका फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बजहर नामक त्योहार किस जनजाति में लोकप्रिय है? बजहर नामक जो त्योहार है ये खरवार जनजाति में प्रचलित है या लोकप्रिय माना जाता है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। बिरादरी पंचायत किस जनजाति का प्रमुख आदिवासी राजनीतिक संगठन है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बिरादरी, ये बुक्सा आपका करेक्ट आंसर यहाँ से ही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राउत और मोजयाली किस जनजाति की उपजातियां हैं? राउत और मोजयाली जो है ये खरवार जनजाति की उपजातियां मानी जाती हैं। नाग बिच्छू पूजा का रिवाज किस जनजाति में प्रचलित है? तो ये जो जनजाति है खरवार जनजाति है, इसमें नाग बिच्छू पूजा जो है इसका रिवाज प्रचलित है। Agra शैली अन्य किस नाम से भी जानी जाती है? आप जल्दी से क्लिक करिएगा, आपका करेक्ट आंसर क्या रहेगा? Agra जो शैली है ये अन्य नाम से किस नाम से जानी जाती है? तो इसको मुगल शैली के नाम से भी जाना जाता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। पाकीजा फिल्म किस प्रसिद्ध निर्माता निर्देशक द्वारा बनाई गई थी? तो ये जो बनाई गई थी ये बनाई गई थी रतन मोहन के द्वारा। आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, Varanasi घराने की गायकी गायकी का जनक किसे माना जाता है? तो इनको कामता प्रसाद जो है इनको माना जाता है Varanasi घराने की गायकी का जनक कामता प्रसाद प्रसाद। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। विदुर का टीला नामक स्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका हस्तिनापुर में देखने को मिलता है। हस्तिनापुर में विदुर का जो टीला है ये आपको देखने को मिलता है। आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा नगर जैन धर्म का प्रमुख तीर्थ स्थल है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब क्या रहेगा आपका? जैन धर्म का जो प्रमुख तीर्थ स्थल है इसका नाम है Hastinapur. Hastinapur option number B correct answer हो जाएगा।
कौन सा नगर श्री कृष्ण की जन्मस्थली रहा है? आपको जल्दी से क्लिक करना है, सभी लोगों को बताइए। मथुरा आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नगर में खुसरो बाग स्थित है? खुसरो जो बाग है यह Prayagraj में स्थित है। आपका डी ऑप्शन यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और ये अगला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, कई सारे एग्जाम में ये आपका क्वेश्चन रिपीट हुआ है, यहाँ तक कि अदर स्टेट की एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। प्रसिद्ध आनंद भवन किस नगर में स्थित है? ये क्वेश्चन बना है आपसे, प्रसिद्ध आनंद भवन कहां पर स्थित है, किस नगर में स्थित है? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा Prayagraj में आपका ये स्थित है। अगला क्वेश्चन है, संकिसा किस जिले में स्थित है? तो संकिसा जो है ये फर्रुखाबाद जिला है, यहाँ पर उत्तर प्रदेश में, यहीं पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एतमादौला का मकबरा किस नगर के समीप स्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा Agra. Agra के समीप ये देखने को मिलता है। जोधाबाई का महल कहां पर स्थित है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब यहां से हो जाएगा फतेहपुर सीकरी। जोधाबाई का जो महल है ये आपका फतेहपुर सीकरी में स्थित है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। भीतर गांव का प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? कानपुर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भीतर गांव का जो प्रसिद्ध मंदिर है ये कानपुर में स्थित है। अयोध्या से किस वंश के शासक का महत्वपूर्ण शिलालेख मिला है? तो अयोध्या से जो मिला है शिलालेख ये पुष्यमित्र शुंग का शिलालेख मिला है, यानी कि पुष्यमित्र शुंग जो वंश के शासक थे शुंग वंश के, तो इनका जो शिलालेख है यहीं से मिला है अयोध्या से। तो ध्यान रखिएगा आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस जिले में राधा स्वामी मठ का प्रमुख केंद्र दयाल बाग स्थित है? दयाल बाग जो स्थित है यह Agra में स्थित है। आपका फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध तीर्थ स्थल सारनाथ किस जिले में स्थित है? सारनाथ जो आता है ये आता है Varanasi में। Varanasi आपका यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुशीनगर किस लिए प्रसिद्ध है आपको बताना है, जल्दी से क्लिक करेगा। तो बुद्ध का महापरिनिर्वाण यहाँ पर हुआ था, तो बुद्ध का महापरिनिर्वाण के लिए स्पेशली कुशीनगर जो है ये जाना जाता है। चलिए यहाँ पर गाइज हमने टॉप हंड्रेड जो क्वेश्चन है ये आपको कवर करवा दिए हैं काफी अच्छे खासे तरीके से। अब क्वेश्चन ऑफ द डे आपके सामने आ चुका है, ये आपके लिए है क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपका कि लखनऊ का अंतिम नवाब कौन था? वाजिद अली शाह, शहादत अली और सफदर सफदरजंग और मोहम्मद अली शाह। ये चार ऑप्शन आपको मिले हैं। क्वेश्चन है आपका लखनऊ का अंतिम नवाब कौन था? इन चारों में से आपको एक को क्लिक करना है, आपका जो भी राइट आंसर हो आप कमेंट में कमेंट करके हमें बताइएगा ताकि आपकी भी यहाँ पर प्रैक्टिस होती रहे। तो गाइज यहाँ पर I think आपको ये जो हंड्रेड क्वेश्चंस हमने कवर करवाए हैं इसमें से काफ़ी अच्छे तरीके से आपको कुछ क्वेश्चंस पता होंगे, कुछ नहीं होंगे वो आपने कर लिए होंगे और जो नहीं हुए होंगे वो आप कर लेंगे।
है ना। तो इस तरीके से हम लगातार आपको डेली बेसिस पर एक एक टॉपिक आपको एग्जाम से पहले कवर करवाते रहेंगे यूपी स्पेशल वाला। इसमें क्या होगा कि आपका जो यूपी के जो जो टॉपिक आपके सिलेबस में दिए हैं वो सारे हम स्पेशली आपको यहाँ पर कवर करवाएंगे टॉप हंड्रेड के फॉर्मेट में। तो उसके लिए अगर आप एग्री करते हैं तो कमेंट में यस जरूर से लिख दीजिए और जो भी कहना चाहें वो कह सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और कोई भी वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमें कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले, हेल्प मिल पाए और आपके लिए और अच्छी से अच्छी वीडियोस हम लाने की कोशिश करते रहें। इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए आपके एग्जाम के लिए सबसे जरूरी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। क्लियर है गाइस? तो बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट जरूर कर दीजिएगा, इसको बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।